Namaste Car और आज हम खड़े हैं indian फुल साइज़ van के सामने, जिसका नाम है Force Urbania. 2022 में लॉन्च हुई थी और ये फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। सिर्फ डीजल में आती है। रेंज शुरू होती है एक्स शोरूम थर्टी लाख रुपीज़ से और टॉप मॉडल की कीमत है थर्टी फोर लाख रुपीज़। ये medium wheel base 14 seater variant आप देख रहे हैं। शॉर्ट और लॉन्ग व्हील बेस में भी आती है Urbania. 10 सीटर से लेकर 18 सीटर वेरिएंट्स इसमें अवेलेबल हैं। ग्लोबल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से फोर्स ने इसे बनाया है। italian कंपनी टेक्नोकैड ने इसे design किया है और कई जर्मन, जापानीज, स्पेन, यूके और अमेरिकन कंपनीज ने मिलकर बनाया है Urbania को। तीन साल one lakh fifty thousand kilometre की warranty फोर्स देती है Urbania पे। चार फ्री सर्विसेज भी मिलेंगी। Next generation code name T1N platform पर बनी है Urbania. मॉड्यूलर monocoque architecture है। पीतमपुर में इसकी असेंबली होती है। Urbania के प्रोडक्शन के लिए Force Motors ने 1200 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट किए हैं। रेजिंग बुल इंस्पायर्ड design है। India, यूरोप और यूके में Road Test करके बनाई है फोर्स ने Urbania. इसके इलेक्ट्रिक वर्जन की भी टेस्टिंग चल रही है, जिसे फ्यूचर में लॉन्च किया जाएगा। काफ़ी अट्रैक्टिव फ्रंट design है। और ये फॉग लैम्प, ये बड़ी ग्रिल, Urbania की बैजिंग, और ये है लूमैक्स के projector headlamp parenthesis style LED DRL के साथ। काफ़ी बड़े हेडलैम्प, बोनेट पे design, वाइपर के ऊपर वॉशर दिए गए हैं, रूफ पे भी design है। Stuck glass fully sealed panoramic windows हैं। मैनुअली एडजस्टेबल आउटसाइड मिरर्स हैं टर्न इंडिकेटर के साथ। ये F M two point six C R engine का स्टिकर, साइड क्लैडिंग, लाइट है। 6.2 मीटर लेंथ है, 2.5 मीटर हाइट है, 3.6 मीटर व्हील बेस है, 4100 केजी ग्रॉस वेट है और 200 एम एम ग्राउंड क्लियरेंस है। शॉर्ट व्हील बेस की 5.4 मीटर लेंथ होगी और लॉन्ग व्हील बेस की 7 मीटर लेंथ होगी। हाइट सारे मॉडल्स की सेम होगी। और ये हैं 16 इंच के स्टील व्हील्स, आगे और पीछे disc brakes मिलेंगे। आगे पीछे two thirty five sixty five R sixteen C one twenty one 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 nine P J K tyre steel king plus radial tubeless tyres हैं।
यहाँ पर भी लाइट दी गई है। यहाँ से भी आप इमरजेंसी डोर खोल सकते हैं। ये ग्रे कलर आप देख रहे हैं, वाइट कलर का भी ऑप्शन है। वर्ल्ड क्लास travel के लिए इसे बनाया गया है, जैसे सीनियर मैनेजमेंट के लिए शटल van, रिच ट्रैवलर्स के लिए टूर van या फिर बड़ी family के लिए एक luxury van. Dry friction single plate hydraulically actuated type clutch है। रियर सेंसर्स हैं, रिफ्लेक्टर, आगे बीच में एग्जॉस्ट टेल पाइप है, स्पेयर व्हील और ये फोर्स की बैजिंग और ये twin strip LED tail lamp light guide technology के साथ, Urbania की बैजिंग, दो ग्लास विंडोज़, ऊपर हाई माउंट स्टॉप लैंप और कैमरा। यूके की एसएमटी कंपनी ने Urbania के ट्रांसमिशन को ट्यून किया है। आगे ट्रांसफ़र स्प्रिंग्स और dual acting telescopic shock absorbers के साथ इंडिपेंडेंट सस्पेंशन मिलेंगे बढ़िया राइड कंफर्ट के लिए। और पीछे टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर के साथ पैराबॉलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे। आगे पीछे एंटी रोल बार भी मिलेंगे। लॉन्ग व्हील बेस मॉडल में आगे रिजिड सस्पेंशन आएँगे। फ्रंट बम्पर को पेडेस्ट्रियन इंजरी कम करने के लिए design किया गया है। हर 10,000 किलोमीटर्स या तीन महीने में सर्विस करानी होगी Urbania. हर 20,000 किलोमीटर पे इंजन ऑयल चेंज इंटरवल है। 60,000 किलोमीटर्स पे गियर बॉक्स ऑयल चेंज और 60,000 किलोमीटर्स पर ही rear axle oil change interval है। हाई स्ट्रेंथ स्टील रीइंफोर्समेंट्स हैं कार जैसा फ्रंटल क्रैश और रोल ओवर प्रोटेक्शन के लिए। बॉडी स्ट्रक्चर को हाई स्पीड रियर इम्पैक्ट झेलने के लिए बनाया गया है। High security vehicle transponder based engine immobiliser है व्हीकल थेफ्ट को रोकने के लिए। एरोडायनामिकली design बॉडी है लो ड्रैग के लिए, जिससे आपको मिलेगा ज़्यादा एवरेज, बेहतर एक्सेलरेशन और stability. Seven generation CED technology से बन रही Urbania high level rust protection के लिए। सेफ्टी के अंदर दो airbags, ABS, EBD, electronic stability program, collapsible steering, centre locking, rear camera, hill hold assist, rear sensors और सीट बेल्ट्स मिलेंगे। कई एक्सेसरीज जैसे ambient lighting, roof carrier, LCD TV भी जल्द ही लॉन्च किए जाएंगे। Exhaust tail pipe, high strength steel का यूज़ हुआ है बॉडी में। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। फैब्रिक फिनिश है डोर पे, बड़ी ग्लास विंडोज़, यहीं से दूसरा डोर ओपन होगा। यहाँ आपको मिलेगी हंड्रेड लीटर की बूट स्पेस, हिंजेस, नीचे भी काफ़ी स्पेस दी गई है सीट्स के। और ये सेफेक्स का फायर एक्सटिंग्विशर, ऊपर लाइट है। आइए पैसेंजर साइड डोर खोलकर देखते हैं। स्लाइडिंग डोर है। एट स्पीकर्स का कैनवुड म्यूजिक सिस्टम मिलेगा Urbania में। फुट स्टेप पे रिफ्लेक्टर है, लाइट दी गई है, फायर एक्सटिंग्विशर, और ये है फैब्रिक अपॉल्स्ट्री। 45 डिग्री रिक्लाइनिंग सीट्स हैं आर्म रेस्ट के साथ। Blue fabric finish, light, seat belt, seat के पीछे हैंडल बार, पॉकेट दी गई है, ग्लास होल्डर है। फुल स्टैंड अप हाइट और चौड़ी आइल्स हैं बढ़िया मूवमेंट के लिए। रूफ पे लाइट्स दी गई हैं। हर सीट के साथ आपको दो यूएसबी पोर्ट मिलेंगे। सेगमेंट में सबसे बड़ा पैसेंजर कंपार्टमेंट है ज़्यादा लेग रूम के लिए। स्पीकर भी है। रूफ पे फैब्रिक फिनिश, लाइट्स दी गई हैं। इधर भी लाइट्स, दो एसी वेंट हर सीट्स के लिए, लाइट, ये ग्लास ब्रेक हैमर, ये फुली रिक्लाइनिंग सीट्स हैं। और ये सबसे लास्ट रो की सीट्स, इमरजेंसी विंडो है, लाइट दी गई है। सेमी फॉरवर्ड design और सिंगल पैनल फायरवॉल है कम एनवीएच के लिए। Emergency SOS button, triple AC system है जिसमें आउटलेट्स डैशबोर्ड और हर पैसेंजर एसी वेंट्स में दिए गए हैं। हैंडल बार और ऐसा दिखता है dashboard. American Eagle inspired interior design है। एंथ्रोपोमेट्रिकली design driver कॉकपिट है। सीट के पीछे पॉकेट, आइए फ्रंट पैसेंजर साइड डोर खोलकर देखते हैं। One touch auto down power windows हैं। नीचे काफ़ी space, bottle holder, speaker, power window का बटन, फुट स्टेप के लिए लाइट दी गई है, ग्लास ब्रेक हैमर, और यहाँ से भरेंगे डीजल। आगे एडजस्टेबल हेड रेस्ट है। आइए ड्राइवर साइड डोर खोलकर देखते हैं। काफ़ी बड़े डोर्स हैं, नीचे भी काफ़ी स्पेस, उसके ऊपर भी काफ़ी स्पेस दी गई है। यहाँ पर भी स्पेस, बॉटल होल्डर, स्पीकर, कुछ इन्फॉर्मेशन, ये पावर विंडो के कंट्रोल्स, डोर लॉक अनलॉक करने के बटन, और ये tyre pressure information, footstep light, और यहाँ से भरेंगे डेफ, एडजस्टेबल सीट है ड्राइवर के लिए, स्टाइलिश फैब्रिक अपॉल्स्ट्री, टिल्ट और टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग है, और ये पेडल्स, थोड़ी स्पेस ड्राइवर के लिए, और ये battery kill switch, AC vent, manual hand brake, driver seat के साथ आर्मरेस्ट नहीं है। ये 12 वोल्ट का पोर्ट, ऑक्स और यूएसबी के पोर्ट, और ये है dashboard mounted Mercedes derived G thirty two five speed manual transmission, और ये एसी कंट्रोल, बॉटल होल्डर, और ये lights, auto start stop, emergency hazard light और रीजनरेशन स्विच, कई सारे लाइट स्विचेस हैं। और ये है सेवन इंच का LCD touch screen infotainment, support करेगा Bluetooth, USB, aux, navigation, Apple CarPlay, Android Auto, FM और radio. Radio, FM, Apple CarPlay, Android Auto, USB mirroring, ये audio settings, display setting, user interface settings, camera.
और ये रियर कैमरा डिस्प्ले, दो एसी वेंट और ये शानदार डैशबोर्ड के फिनिश, फोर्स का लोगो, यूएसबी पोर्ट, थोड़ी स्पेस, लॉकेबल ग्लोब बॉक्स है, यहाँ थोड़ी स्पेस पैसेंजर के लिए, ये passenger side sun visor, reading light, ये रियर एसी कंट्रोल, ऊपर भी लाइट दी गई है, इमरजेंसी एसओएस बटन, ये ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर और ये है four spoke power steering, light के कंट्रोल, ये वाइपर के कंट्रोल, स्टेयरिंग एडजस्टमेंट और ये है instrument cluster multi information display के साथ जो दिखाएगा speed, RPM, gear shift indicator, coolant temperature, fuel level, odometer, time और कई इंफॉर्मेशन। आइए बोनेट खोलते हैं और देखते हैं Diesel engine. तो ये है 2600 cc inline four cylinder Mercedes derived F M two point six C R E D turbocharge intercooled diesel engine. 115 horse power है, 350 एन एम टॉर्क है, 80 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है। Short wheel base private registration variant की 110 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड होगी। लगभग 10 का एवरेज मिलेगा 70 लीटर के फ्यूल टैंक से। ये win plate, Mercedes derived 2600 cc diesel engine है ये। तो ये था F M two point six C R diesel engine. ये वॉशर जेट्स हैं वाइपर के ऊपर, काफ़ी यूनिक टेक्नोलॉजी है। और ये रूफ पे design.
बढ़िया ग्रेडेबिलिटी है। हिल होल्ड असिस्ट है Urbania में। अपने साइज़ के हिसाब से छोटा टर्निंग सर्कल है। बड़े ब्रेकर्स पे भी आराम से निकल सकती है Urbania. इतनी हाई स्पीड में वाटर डेप्थ में भी बढ़िया स्टेबिलिटी और काफ़ी स्पीड पकड़ सकती है Urbania. ऊबड़ खाबड़ रास्तों में भी आराम से निकल सकती है Urbania कंफर्ट के साथ। ज़्यादा बॉडी मूवमेंट भी देखने को नहीं मिलेगा। luxury ट्रैवलर्स के लिए तो Urbania बनी ही है, बट कंपनी के मेन टारगेट कस्टमर्स वो भी हैं जिनकी बड़ी family है और उनका बजट टोयोटा इनोवा या किया कार्निवाल तक का है। वो Force Urbania ten seater variant ले सकते हैं। उसमें ज़्यादा स्पेस है और पूरी family भी आराम से लंबी ट्रिप्स पे जा सकती है। इसलिए इसके short wheel base ten seater variant को प्राइवेट रजिस्टर किया जा सकता है और उसकी कीमत है thirty lakh sixty five thousand rupees ex showroom. Commercial registration model की 80 kilometre per hour top speed है और प्राइवेट रजिस्टर मॉडल की 110 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलेगी। अगर आपकी ट्रैवलिंग ज़्यादा है तो आप इसमें कुछ सीट्स हटा के आफ्टर मार्केट सोने के लिए बेंच सीट्स या बेड भी लगवा सकते हैं। और अगर आपको हैवी मॉडिफिकेशन कराना है तो आप फोर व्हीकल से अपनी पसंद के हिसाब से Urbania को कस्टमाइज़ करा सकते हैं। इसे आप खुद भी लॉन्ग रूट पे चला सकते हैं family के साथ। काफ़ी कंफर्टेबल ड्राइविंग पोजीशन है और बढ़िया शेप्ड सीट्स हैं। इसमें बड़ी पैनारोमिक सील्ड विंडोज़ हैं, 200 हंड्रेड mm ग्राउंड क्लियरेंस है, शांत केबिन है, कम एन वी एच, तीन साल की warranty, italian Exterior और Interior design आपको मिलेगा। India के साथ मेनली Urbania को फॉरेन मार्केट्स के लिए बनाया गया है, जैसे Middle East, Africa, South America और एशियन कंट्रीज़। इसे यूरोपियन, जर्मन और अमेरिकन van से कम्पीट करने के लिए डेवलप किया गया है, इसलिए इसमें airbags और crash roll over compliant body है।
taxi और फ्लीट ओनर्स के लिए भी ये एक वैल्यूएबल व्हीकल बन सकती है। traveller के कस्टमर्स Urbania की डिमांड भी करेंगे और कई टूर ऑपरेटर्स Urbania से काफ़ी खुश हैं और उनके कस्टमर्स traveller की जगह Urbania को अब बुक करते हैं। ऑपरेटर्स इसे थर्टी फाइव रुपीज़ पर किलोमीटर पर चला रहे हैं अभी। जर्क्स और वाइब्रेशन को इंडिपेंडेंट सस्पेंशन आसानी से एब्जॉर्ब कर लेते हैं। व्हीकल का आर्टिकुलेशन भी बेहतर कंट्रोल्ड है, जिससे कम बॉडी रोल है। चारों व्हील्स में डिस्क ब्रेक्स भी दिए गए हैं ज़्यादा सेफ्टी के लिए। 2-box construction है, जिसमें इंजन को बिल्कुल बाहर रखा गया है शांत पैसेंजर कंपार्टमेंट के लिए। स्टाइलिश, सेफ और कंफर्टेबल एक्सपीरियंस दिए गए हैं Urbania में। कार जैसा कम एनवीएच लेवल है, जिससे लंबी ट्रिप्स में केबिन में शोर आपको झेलना नहीं पड़ेगा। ओवरऑल केबिन में बढ़िया साउंड प्रूफिंग भी दी गई है। इंडिपेंडेंट फ्रंट सस्पेंशन है ट्रांसवर्स स्प्रिंग्स के साथ, जिससे बढ़िया पैसेंजर राइड और हैंडलिंग आपको मिलेगी। कहा जाता है कि लोड के साथ रफ रोड से या डाउनहिल पर यह सस्पेंशन सेटअप दिक्कत दे सकता है, बट होप Urbania में यह प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। 2200 आरपीएम रेंज है बढ़िया पुलिंग पावर और ड्राइवेबिलिटी के लिए। इतनी बड़ी व्हीकल के हिसाब से ज़्यादा पावर नहीं है, बट सफिशिएंट है लाइट ड्यूटी वर्क के लिए। इस van सेगमेंट में Force Motors की एक्सपर्टीज़ है और वो traveller में भी आपने देखा है। साथ ही रीसेल मार्केट में भी फोर्स की वैन्स काफ़ी फेमस हैं। इसका स्टीयरिंग व्हील थोड़ा और मॉडर्न होना चाहिए था। इसमें फिक्स्ड विंडोज़ हैं जो ओपन नहीं हो सकती हैं। कुछ स्लाइडिंग या खुलने वाली विंडोज़ की मोशन सिकनेस वाले पैसेंजर्स को ज़रूरत लगेगी। Urbania में सिर्फ व्हील बेस की चॉइसेस हैं, फीचर सब में सेम है। अगर इसमें एक बेस वेरिएंट भी आता तो प्राइस और कम हो सकती थी। तो आपको कैसी लगी Force Urbania, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you.